Swadesh को एक साल पूरे हो चुके हैं और इसी के साथ ही साथ बाजार में भी जश्न देखने को मिला है। आज शानदार Closing रही निफ्टी और सेंसेक्स की। निफ्टी की अगर बात करेंगे तो दिन भर के उतार चढ़ाव के बाद शानदार Closing रही, करीब 380 अंक ऊपर बंद हुआ निफ्टी। और बैंक निफ्टी में देखिए आखिरी कुछ मिनटों में शानदार तेजी देखने को मिली और हजार अंक की अंक ऊपर बैंक निफ्टी की Closing देखने को मिली। सेंसेक्स में भी देखिए करीब 1270 अंकों से ज्यादा की मजबूती आज सेंसेक्स में भी देखी गई है। निफ्टी के दो शेयरों को छोड़ दें, पावर ग्रिड और डॉक्टर रेड्डीज, तो बाकी सभी जो स्टॉक थे वो आज हरे निशान में कारोबार करते हुए दिखाई दिए। बट टॉप Gainers पर नजर डालें तो इंडसइंड बैंक साढ़े पाँच परसेंट ऊपर शानदार क्वार्टर टू अपडेट आए और उसके बाद काफी अच्छी Closing हमने देखी। इस बीच बैंकों के जो क्वार्टरली अपडेट आ रहे हैं वो काफी अच्छे हैं और आज हम देख रहे हैं उसी के चलते Banking शेयरों में काफी अच्छा रुझान देखने को मिला। इसके बाद अदानी पोर्ट्स करीब पाँच परसेंट ऊपर, बजाज फाइनेंस, कोल इंडिया और हीरो मोटो ये, ये करीब चार परसेंट ऊपर आज कारोबार कर रहे थे। आ, सेक्टर स्पेसिफिक एक्शन पर भी अगर हम नजर डालेंगे तो आज हमने देखा आज तमाम सेक्टरल इंडेक्स हरे निशान में ही कारोबार कर रहे थे। निफ्टी में देखेंगे तो एचडीएफसी बैंक और रिलायंस ने आज लीड किया और इस बीच निफ्टी Midcap में भी काफी अच्छा आउट परफॉर्मेंस आउट परफॉर्मर आउट परफॉर्मेंस देखने को मिला। अगर निफ्टी मेटल को छोड़ दें तो बाकी सभी सेक्टरल इंडेक्स आज हरे निशान में ही कारोबार कर रहे थे। इसके अलावा पीएसयू बैंक इंडेक्स में अगर हम देखेंगे तो वहां पर तीन परसेंट का उछाल देखने को मिला और फार्मा में काफी अच्छी तेजी देखने को मिली और लगातार छह दिनों से हम देख रहे थे कि अच्छी मजबूती के साथ फार्मा शेयर भी कारोबार करते हुए नजर आए। तो काफी अच्छा आज कारोबार रहा दिन भर। ग्लोबल संकेत भी काफी अच्छे थे और उसी के चलते आज हमने देखा कि भारतीय बाजारों की शुरुआत भी काफी अच्छी हुई, दिन भर मजबूती के साथ टिके रहे और Closing में तो आ, होते होते काफी अच्छी तेजी आ, मार्केट में आज देखने को मिली है।
बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे पूजा आपका मार्केट की तमाम अपडेट्स के लिए। और इधर गैस की बढ़ती कीमतें और घटती सप्लाई को लेकर पीएमओ ने एक अहम बैठक बुलाई है। फर्टिलाइजर कंपनियों पर इसके असर को लेकर यह बैठक है। इस एक्सक्लूसिव खबर की और ज्यादा डिटेल्स के साथ हमारे सहयोगी प्रकाश प्रियदर्शी जुड़ चुके हैं। प्रकाश, सरकार की चिंताएं लाजमी हैं, लेकिन इस बैठक का मुख्य एजेंडा क्या है, किन चीजों पर फोकस है?
देखिए, गैस की कीमतों में लगातार बढ़ोतरी और सप्लाई संबंधित दिक्कतों के बीच सरकार हरकत में दिख रही है। सूत्र हमें बता रहे हैं कि प्रधानमंत्री कार्यालय ने इस मसले पर अगले हफ्ते एक अहम बैठक बुलाई है और ये बैठक खासकर फर्टिलाइजर सेक्टर को जो गैस सप्लाई में कटौती की गई है इस मसले पर होगी। गेल ने फर्टिलाइजर सेक्टर को गैस सप्लाई में 10 परसेंट की कटौती कर दी है, जिसकी वजह से इस सेक्टर की मुश्किलें बढ़ गई हैं और इस बात की भी संभावना दिख रही है कि यूरिया इंपोर्ट में खासकर तेजी आ सकती है। सूत्र हमें बता रहे हैं कि पीएमओ जो है 10 अक्टूबर को सभी स्टेक होल्डर्स के साथ इस मसले पर बैठक करने जा रहा है और इस बैठक में पेट्रोलियम सेक्रेटरी शामिल होंगे, फर्टिलाइजर सेक्रेटरी शामिल होंगे और साथ ही साथ गेल के टॉप ऑफिशियल्स और साथ ही साथ फर्टिलाइजर सेक्टर के जो पीएसयूज हैं उनके भी टॉप ऑफिशियल्स को शामिल रहने के लिए कहा गया है। सूत्र हमें बता रहे हैं कि पीएमओ जो है गेल से इस बात की जानकारी मांगेगा कि मौजूदा हालात में जो डोमेस्टिक डिमांड है उसको पूरी करने के लिए गेल की क्या रणनीति है, साथ ही साथ कौन-कौन से वो ऑल्टरनेटिव मार्केट हो सकते हैं जहां से गैस इंपोर्ट किया जाएगा, साथ ही साथ स्पॉट परचेज की क्या संभावना दिख रही है, कीमतें कितनी बढ़ेंगी, साथ ही साथ शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट अगर हो रहे हैं तो कौन-कौन से वो नए मार्केट हो रहे हैं, इसके बारे में गेल की, गेल की क्या रणनीति है, इन तमाम मसलों पर चर्चा की जाएगी। सूत्र हमें भी बता रहे हैं कि फर्टिलाइजर सेक्टर को अगर आप गैस सप्लाई की बात करें तो 250 M M S C M D gas supply में कटौती कर दी गई है, जिसकी वजह से इस साल यूरिया इंपोर्ट में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है और ये 90 एल एम टी के आंकड़े को पार कर सकता है वित्त वर्ष 2023 में। सरकार के लिए ज़्यादा चिंता की बात यह भी है कि सर्दियों में गैस की ग्लोबल डिमांड में तेज़ी आती है, लिहाजा इंपोर्ट बढ़ाना उसके लिए और मुश्किल दिख रहा है। जैसा कि आपको पता है कि रशिया की कंपनी गैसप्रोम ने लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट होने के बावजूद गेल को गैस सप्लाई रोक दी है, जिसकी वजह से गेल फर्टिलाइजर इंडस्ट्री सहित दूसरे इंडस्ट्री को भी गैस सप्लाई करने में सक्षम नहीं है और उसमें कटौती कर रहा है। लिहाजा सरकार अब ऑल्टरनेटिव मार्केट की तरफ देख रही है।
बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे प्रकाश इस अहम जानकारी के लिए। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। मुंबई के लोगों को फेस्टिव सीजन में महंगाई का झटका लगा है। महानगर गैस लिमिटेड ने सीएनजी के दाम छह रुपए प्रति किलोग्राम बढ़ा दिए हैं। इसी के साथ पीएनजी की कीमतों में भी चार रुपए प्रति यूनिट का इजाफा किया गया है। नई दरें सोमवार रात से ही लागू हो गई हैं। इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारी सहयोगी श्वेता जुड़ चुकी हैं। श्वेता, जरा पूरी जानकारी दें, त्योहार सामने हैं लेकिन एक तरह से महंगाई की मार मुंबई कर्ज पर।
मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन में सीएनजी और पीएनजी के दामों में वृद्धि हुई है। अगर सीएनजी की बात करें तो यह आठ रुपया प्रति केजी बढ़ गया है और इसके जो ताज़ा दाम है यह 86 रुपीज़ पर केजी है। वहीं अगर हम पीएनजी की बात करें तो पीएनजी में भी चार रुपये की बढ़त देखी गई है और इसके जो रिवाइज प्राइजेज हैं ये 52 रुपीज़ 50 पैसे पर यूनिट है। और यहाँ पर लोग, हालांकि ये त्योहारों का मौसम है और नाखुश हैं, यहाँ पर ये जाहिर कर रहे हैं लोग कि इस वक्त जो प्राइजेस बढ़े हैं उससे वह नाखुश हैं। यहाँ पर हमने लोगों से पूछा कि किस तरीके से उनको बजट पे कंस्ट्रेन होगा, वो साफ तौर पर यह कह रहे हैं कि जो ताज़े प्राइजेज़ हैं उनमें सीधा छः रुपये और चार रुपये की बढ़त से उनके जो मंथली बजट है इस पर भारी असर गिरने वाला है। इस वक्त आप तस्वीरों में ताज़े प्राइजेस जो हैं सीएनजी के वो देख रहे हैं, वो है छियासी रुपये प्रति केजी ये सीएनजी है। और इस वक्त हम जो सीएनजी स्टेशन पे मौजूद है यहाँ पर लगातार आपको गाड़ियों की कतारें नज़र आएंगी। हालांकि लोगों का यह मानना है कि इस वक्त जो प्राइस बढ़े हैं वो उन्हें खासा निराश कर रहे हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे श्वेता आपका इस अहम जानकारी के लिए। इधर रिटेलर्स को दिवाली से क्या उम्मीदें हैं और अभी तक फेस्टिवल सीजन में किस तरह की बिक्री रही है, इस पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं मुंबई सबर्बन मॉल से अनुराग शाह। अनुराग, बताएं किस तरह की उम्मीदें नजर आ रही हैं मार्केट में?
सीजन के अंदर जो दिवाली है वो रिटेलर्स के लिए काफी चीयरफुल रहने वाली है, क्योंकि जो संकेत मिल रहे हैं फेस्टिव सीजन की शुरुआत के बाद जो सेल्स आ रही है वो काफी शानदार है। रिटेलर्स के मुताबिक प्री पेंडेमिक लेवल से 20 से 22 परसेंट तक जो है बिक्री ज्यादा हो रही है। पिछले दो साल जो थे 2020 और 2021 को, उसको रिटेलर्स काउंट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि कोरोना की वजह से कई सारे रेस्ट्रिक्शन थे। रिटेल शॉप्स में, मॉल्स में जो फुटफॉल पूरा नहीं था। अगर पिछले साल को कंपेयर करें तो उसके मुकाबले तो 50 परसेंट तक बिक्री ज्यादा है, लेकिन रिटेलर्स का मानना है कि ये दो साल कंपेयर नहीं कर रहे और जो प्री पेंडेमिक लेवल था यानी 2019 के मुकाबले 20 परसेंट से ज्यादा की ग्रोथ है। जो रेंटल के अंदर भी मॉल्स के द्वारा डिस्काउंट दिए गए थे वो अब बंद कर दिए गए हैं और रेंट जो रिटेल स्पेस की जो डिमांड है उसमें भी बढ़ोतरी हुई है। और सबसे ज्यादा जो ग्रोथ दिख रही है क्यूएसआर सर्विसेज के अंदर, क्विक सर्विस रेस्टोरेंट, फुटवेयर के अंदर, कंज्यूमर ड्यूरेबल के अंदर, यहाँ पर स्टेडी ग्रोथ है और यहाँ पर काफी डिमांड है। रिटेलर्स का मानना है कि दशहरे के बाद इसमें और बढ़ोतरी होगी, क्योंकि लोग घरों से बाहर आएंगे और ज्यादा शॉपिंग करेंगे। तो इस बार जो फेस्टिव सीजन काफी अच्छा रहने की एक्सपेक्टेशन की जा रही है और आने वाले दिनों में जो ऑफर्स है उसकी भी भरमार जो है रिटेलर्स के द्वारा दी जाएगी।
अनुराग, इस अहम जानकारी के लिए और रिटेलर्स और बाकी मार्केट की जो तमाम एक्सपेक्टेशंस हैं उसके बारे में जानकारी देने के लिए। और अब जियो यूजर्स के लिए एक अच्छी खबर, रिलायंस जियो ने भारत में 5G सर्विस लॉन्च करने की घोषणा कर दी है। कंपनी जियो की ट्रू 5G सर्विस का बीटा ट्रायल कल यानी दशहरे से शुरू कर रही है। ये सर्विस देश के चार शहरों दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और वाराणसी में शुरू किया जाएगा। अभी ये सर्विस ऑन इनविटेशन है, यानी मौजूदा जियो यूजर्स में कुछ चुनिंदा यूजर्स को इस सर्विस का इस्तेमाल करने के लिए इनवाइट भेजा जाएगा। इस पर और ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता दानिश आनंद। दानिश, बताएं कि क्या तैयारी है जियो की 5G सर्विस को लेकर?
देखिए, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के इंडिया में 5G सर्विसेज को ऑफिशियली लॉन्च करने के बाद रिलायंस जियो ने अपनी 5G सर्विसेज की शुरुआत करने की स्टेटमेंट निकाल दी है। रिलायंस जियो अपनी 5G सर्विस दशहरा से स्टार्ट करेगा और ये बीटा ट्रायल सर्विस चार शहरों में दी जाएगी, दिल्ली, मुंबई, वाराणसी और कोलकाता। और सिर्फ जो invited Jio welcome offer users होंगे वो इस 5G सर्विस को यूज़ कर पाएंगे। और कंपनी का ये भी कहना है कि ये जो यूज़र्स होंगे उनको अनलिमिटेड डेटा मिलेगा और साथ ही साथ वन जी बी पी एस की स्पीड ये सारे कस्टमर्स इस्तेमाल कर पाएंगे। और जियो का ये भी कहना है कि धीरे-धीरे जैसे बाकी शहरों में नेटवर्क को रोल आउट किया जाएगा उस प्रकार से और कौन सी सिटीज़ होंगी उसको जियो अनाउंस करेगा। बट ऑल इन ऑल अगर हम देखें तो रिलायंस जियो ने अपनी 5G सर्विसेज की शुरुआत की स्टेटमेंट निकाल दी है और दशहरा से इन सर्विसेज की शुरुआत होगी। इनिशियली बीटा ट्रायल सर्विस रहेगी और सिर्फ दिल्ली, कोलकाता, वाराणसी और मुंबई में ही जो इनवाइटेड जियो के यूजर्स हैं, उस वेलकम ऑफ यूजर्स हैं, उनको इन सर्विसेज को यूज़ करने का मौका मिलेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे दानिश आपका इस अहम जानकारी के लिए। और अब एक विशेष खबर, जी हां, बात कर्नाटक की करें जो कि तरक्की तो कर ही रहा है अलग-अलग दिशा में, इसके साथ ही जो क्लाइमेट है, जो प्रकृति है, उसका भी विशेष तौर पर ख्याल रख रहा है। और यही वजह है कि कर्नाटक जो है वो इस वक्त टॉक ऑफ द टाउन बन चुका है, लगातार उसकी चर्चा चल रही है। कर्नाटक देश का बायो कैपिटल भी बनता जा रहा है। फार्मा, बायोटेक, मेडिकल डिवाइसेस के मामले में ये राज्य लीडिंग कंट्रीब्यूटर है। वहीं राज्य का पैंसठ परसेंट जो जमीन है वो एग्रीकल्चर सुधार से गुजर रही है। इसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर देख लें, स्किल्ड वर्कफोर्स के मामले को देख लें तो उसमें कर्नाटक शानदार तरीके से सपोर्ट दे रहा है। साथ ही फूड पार्क्स के लिए जो जमीन आवंटन है वो तीन सौ अस्सी एकड़, जी हां, तीन सौ अस्सी एकड़ जमीन यहां मुहैया कराई गई है। कर्नाटक क्लीन एनर्जी देने और क्लाइमेट चेंज के खतरे से निपटने के लिए प्रतिबद्ध नजर आ रहा है। ग्रीन एनर्जी की दिशा में भी राज्य बेहतरीन काम कर रहा है। राज्य के चार पिलर्स जो हैं वो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के साथ रेवेन्यू को बढ़ाने का काम भी बखूबी कर रहे हैं।
The people, the culture, the climate is so conducive, so, uh, friendly. People love to come to Bangalore on and on and on. Therefore, it has converted into a Silicon Valley of the East. And this is one opportunity for all sectors, right from renewable energy to semiconductors to all niche technical industries to set up their shops here.
Karnataka is the bright spot in India's development. Its policies are investor and entrepreneur friendly. Some of the things that make Karnataka the best investment destination are the level of ease of doing business in the state, the skilled workforce that is available here, the, the state of the art infrastructure besides being an innovation and R&D hub.
ने हाल के दिनों में ग्रोथ और तरक्की की एक नई इबारत लिखी है। खासकर एजुकेशन, स्किल, टेक्नोलॉजी, इनोवेशन के मामले में राज्य ने नई ऊंचाइयों को छुआ है। कर्नाटक ने देश को डिफेंस और एरोस्पेस मैन्युफैक्चरिंग में आत्मनिर्भर बनाने के लिए टेक्नोलॉजी और इनोवेशन मुहैया कराने में खास योगदान दिया है। ग्लोबल इन्वेस्टर मीट 2022 के जरिए कर्नाटक उद्योग जगत को बिल्ड फॉर द वर्ल्ड की थीम के साथ एक मंच पर लाने की तैयारी कर रहा है। कर्नाटक का फोकस इनोवेशन, सस्टेनेबिलिटी, इक्विटी और रीसिलियंस पर रहा है। देश का पैंसठ परसेंट एरोस्पेस से जुड़ा एक्सपोर्ट कर्नाटक से होता है। राज्य एरोस्पेस और डिफेंस से जुड़ी कंपनियों का की सबसे पसंदीदा जगह बन चुका है। कर्नाटक में दशकों से एचएएल, डीआरडीओ और बीईएमएल जैसे डिफेंस पीएसयूज की मौजूदगी ने इसे मुमकिन बनाया है। कर्नाटक इनोवेशन, खासकर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी से जुड़ी कंपनियों को इंसेंटिव देने में हमेशा आगे रहा है। राज्य इनोवेशन और नई टेक्नोलॉजी के नए फ्रंटियर के तौर पर उभर कर आया है। ये इस क्षेत्र में मजबूत स्टार्टअप्स के उभार के तौर पर देखा जा सकता है। अगर आप भी कर्नाटक की इस यात्रा में भागीदार बनना चाहते हैं तो वेबसाइट www.investkarnataka.co.in पर लॉगिन कर सकते हैं।
Karnataka is the innovation capital of India. We have the maximum number of R&D center. In fact, 35% of the global capability centers are located here.
बढ़ते हैं आगे। नवरात्रि को लेकर देश भर से उत्साह भरी तस्वीरें सामने आ रही हैं। हर तरफ भक्ति और उत्साह का माहौल नजर आ रहा है। इसी में एक रंग है गरबा का, और इस रंग में किस तरह रंगे हुए हैं दिल्ली के लोग, बता रही हैं हमारी सहयोगी मेघना मित्तल।
जी बिल्कुल, मेरे आसपास चारों तरफ आप देख सकते हैं कि नवरात्रि का जो माहौल है पूरे जोर शोरों पर है। लोग भारी तादाद में निकल कर आए हैं इस गरबा के पंडाल पर और पूरे जोर शोर से डांस में भाग ले रहे हैं, गरबा के धुन पर थिरक रहे हैं। ये हम जानते हैं कि जो नौ दुर्गा का जो फेस्टिवल, नवरात्रि का फेस्टिवल होता है 9 डेज का, वो दुर्गा के पूरे 9 रूपों को सेलिब्रेट करता है, जो विमेन के डिफरेंट स्ट्रेंथ्स को, डिफरेंट रूपों को दर्शाता है। उसी को सेलिब्रेट करने के लिए ये आज ये सारे लोग इकट्ठा हुए हैं। इनफैक्ट जो ऑर्गेनाइजर्स बता रहे हैं कि कोविड के बाद पहली बार ये हुआ है कि इतनी भारी तादाद में लोग निकल कर आए हैं। एक बार में कम से कम 1500 लोग एक बार में यहाँ पर रोज आ रहे हैं नृत्य करने के लिए। इस फेस्टिवल का, जो कि इंडियन कल्चर का एक अभिन्न हिस्सा है, एक अभिन्न अंग है, उसमें भाग लेने के लिए ये प्रोग्राम सबसे पहले स्टार्ट हुआ दुर्गा जी की आरती को लेकर, जिससे ये डिविनिटी से भरा हुआ माहौल का जो लुत्फ है वो लोग उठा रहे हैं। अगर।
हम देखें तो जो लोग सारे कलर्स यहाँ पर हम देख सकते हैं नौ दुर्गा के, लाल, पीले, नीले, हरे, और हर उम्र से, बच्चों से लेकर बड़ों से लेकर सब लोगों में जोश भरपूर है। और सबसे जो अपने बेस्ट अटायर में ड्रेस होके और सबसे अच्छी ज्वेलरी पहनकर लेडीज स्पेशली इस फेस्टिवल का भरपूर भरपूर आनंद उठा रही है। जो ये गरबा का जो म्यूजिक चल रहा है, जो सिंगर्स हैं वो भी इसका पूरा लुत्फ लोगों को दे रहे हैं। ये जो नौ दिन का फेस्टिवल है ये खत्म होगा दशहरा से, जो कि विक्ट्री होती है गुड की इविल के ऊपर, और उस तब तक पूरे नौ दिन तक ये फेस्टिवल लोगों के मन में जोश भरता है, उमंग भरता है। और कोविड के बाद ये पहली बार उनको आज मौका मिला है कि आगे आए और भरपूर लुत्फ उठाएं इस नवरात्रि महोत्सव का।
बिल्कुल, तो आपने देखा किस तरह से गरबा के रंग में रंगे हुए हैं लोग और इधर फेस्टिवल ऑफ लाइट्स यानी दिवाली भी बस कुछ ही हफ्ते दूर है। ऐसे में दिल्ली में जितने भी अलग अलग markets हैं वहां अच्छी खासी रौनक अभी से नजर आने लगी है। पोस्ट कोविड जो तैयारियां हैं मार्केट की और लोगों की किस तरह से हैं, ये बता रहे हैं हमारे संवाददाता दानिश आनंद, जिन्होंने दिल्ली के चांदनी चौक में ऐसे ही एक होलसेल मार्केट का जायजा लिया।
तो दूर है फेस्टिवल ऑफ लाइट्स यानी दिवाली से, और इस समय मैं मौजूद हूँ दिल्ली के चांदनी चौक के भागीरथ पैलेस में, जो देश की इलेक्ट्रिकल और और लाइटिंग मटेरियल की एक बहुत बड़ी होलसेल मार्केट है। और जैसे कि आप मेरे आसपास देख सकते हैं, हम बस तीन हफ्ते दूर हैं दिवाली से, और एक बहुत अच्छा हसल एंड बसल हमको देखने को मिल रहा है। इस समय बहुत ज़्यादा लोग सामान खरीदने के लिए भागीरथ पैलेस में आए हुए हैं। और क्या है खास इस साल, क्या कुछ नई चीज़ें हो सकती हैं, उसके बारे में बातचीत करने के लिए हमारे साथ मिस्टर सुरेश कुमार जुड़े हैं, जो भागीरथ पैलेस के एक शॉप के ओनर हैं। सर, ET Now Swadesh से बात करने के लिए धन्यवाद। सर, इस बारी की दिवाली की एक्सपेक्टेशन की अगर बात करी जाए तो क्या लग रहा है आपको दिवाली में क्या होगा?
इस बार दिवाली बहुत अच्छी जाएगी, क्योंकि दो साल कोविड में रही है दिवाली भी, ये चली नहीं है कोई, सारी मार्केट बंद रही है और सब इंडियन माल बिकेगा मैक्सिमम, चाइना से बहुत कम माल आ रहा है।
तो चाइना का सामान बिल्कुल कम हो गया और
बहुत कम, बहुत कम हो गया, बहुत कम।
और इस बारी का अगर हम सेल्स की एक्सपेक्टेशन की बात करें तो जैसे कि आपने बोला कि दो साल और अभी में एक ज़मीन आसमान का फ़र्क है, ज़्यादा क्राउड देखने को मिल रहा है, तो इस बारी अगर शॉर्ट में अगर जाना चाहें तो कैसा आपको लग रहा है कि कितने हज़ारों करोड़ की सेल होगी पूरी मार्केट की?
बिल्कुल बिल्कुल होएगी, हज़ारों करोड़ों में जाएगी सेल तो, लाइटिंग में तो।
और मतलब बेस्ट दिवाली जाएगी इस बार की?
बहुत बेस्ट जाएगी, बहुत बेस्ट जाएगी।
तो जैसा कि आपने सुना कि भागीरथ पैलेस के जो ट्रेडर्स हैं वो अपनी तरह से पूरे रेडी हैं, पूरे तैयार हैं। जो डिमांड में सर्ज आया है इलेक्ट्रिकल आइटम्स को लेकर, लाइट्स को लेकर, वो पूरी तरह से तैयार है। और एक भारत सरकार के लिए बहुत बड़ी विक्ट्री हम कह सकते हैं कि जो सरकार का मेड इन इंडिया यानी कि आत्मनिर्भर भारत का जो विजन है उसके तहत इस समय जो भी मटेरियल मार्केट में मिल रहा है ज़्यादातर वो इंडिया मेड ही है। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो इस बारी की दिवाली एक काफ़ी अच्छी जाने वाली है दिल्ली के भागीरथ पैलेस के ट्रेडर्स के लिए। और ये असली फिगर हमारे को तीन हफ्ते के बाद ही पता लगेगी जब सेल्स के ख़त्म होने के बाद नंबर हमारे सामने आएंगे। कैमरा पर्सन थॉमसन जेकब के साथ दानिश आनंद, ET Now Swadesh के लिए।
और चलिए अब आपको दिल्ली से दूर बंगाल लिए चलते हैं। बंगाल की दुर्गा पूजा पूरी दुनिया में मशहूर है, हर कोई इसे देखना चाहता है क्योंकि ये अपनी सांस्कृतिक विरासत के साथ आर्ट और लिटरेचर का इस तरह से संगम करते हैं अपने पंडाल की थीम में जो देखते ही बनता है। ऐसी ही खासियत लिए हुए है बंगाल के भवानीपुर का एक विशेष दुर्गा पूजा पंडाल। इस बार इस पंडाल की थीम रही धरोहरों पर केंद्रित। और अब आपको दिखाते हैं ET Now Swadesh के संग गरबा के रंग।
बसंत जी के अनुभव से समझें कि अगर भारत में निवेश करना है तो कैसे करना चाहिए, निवेश में क्या गलतियां हैं, निवेश में क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए। और हम इंतज़ार करेंगे बसंत जी से कि चाय की सिप के ऊपर एक टिप भी दे दें। <laughs>
ET Now Swadesh की पूरी टीम को पहली वर्षगांठ पर हार्दिक बधाई। एक साल का सफल कार्य उन्होंने संपूर्ण किया है और मुझे लग रहा है आते, आते समय में और भी अच्छा कार्य करेंगे। भारत में आज कई जगहों से, छोटे-छोटे कस्बों से, छोटे शहरों से जो पहले कभी निवेश नहीं करते थे, वहाँ से, वहाँ से भी निवेशक आ रहे हैं और मुझे लग रहा है कि उनको हिंदी भाषा में, सरल भाषा में निवेशक को समझाना बहुत अच्छी बात है और ET Now Swadesh उसके लिए अच्छा कार्य कर रहा है, उसके लिए मेरी हार्दिक बधाई और अभिनंदन। धन्यवाद।
नए साल में भी खूब मचेगा धमाल और हमारी टीम करेगी सबसे ज्यादा कमाल।
Happy birthday ET now Swadesh.
हमारा देश फाइनेंशियल लिटरेसी में हो नंबर वन, इसी कामना के साथ शुभकामनाएं ET Now Swadesh को। हैप्पी बर्थडे।
शब्दों से चले मेरा देश, हमें ET now Swadesh.
Happy birthday ET now Swadesh.
We are digital, we are Swadesh.
जो एक्सपीरियंस यहाँ मिला वो मतलब अल्टीमेट था। Happy birthday Swadesh.
Happy birthday ET now Swadesh.
Happy birthday ET now Swadesh.
Happy anniversary to ET Now Swadesh.
बहुत बहुत शुभकामनाएं।
आगे भी आने वाले कई साल शानदार रहेंगे, ऐसी मेरी दुआ है। Happy birthday ET now Swadesh.
Happy birthday ET now Swadesh.
बेमिसाल एक साल।
Happy birthday ET now Swadesh.
ET now Swadesh को जन्मदिन की हार्दिक बधाई।
ET Now Swadesh के लिए पिछला एक साल सिर्फ बेमिसाल ही नहीं, कमाल भी रहा है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ET now Swadesh. ET now Swadesh की पहली सालगिरह पर हमारे साथ एक खास मेहमान आज जुड़ रहे हैं हमारे व्यूअर्स से और हमारे साथ बात करने के लिए। हमारे साथ पद्मश्री श्री कैलाश खेर आज बातचीत करने के लिए जुड़े हैं। कैलाश जी, बहुत बहुत नमस्कार।
जी, आपको भी बहुत बहुत प्रणाम।
और ET Now Swadesh पे आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी।
जब हम इस बारे में सोच रहे थे कि पहली सालगिरह है हमारे चैनल की, जो प्रगति और प्रॉस्पेरिटी की बात करता है ET Now Swadesh, तो हमें आपकी पर्सनालिटी जब हमने सोची और हमने एडिटर्स से बातचीत कर रहे थे तो एकदम ढली हुई नज़र आई, क्योंकि आप खुद भी एक ऐसी पर्सनालिटी हैं, आप बहुत बड़े देश प्रेमी हैं, आप आ, हिंदी भाषा का काफ़ी ज़्यादा सबको कहते हैं कि हमें फ़ख्र से हिंदी में बात करनी चाहिए, तो इसलिए हमारा आ, हमारे मन में आपकी पर्सनालिटी एकदम जुड़ी। तो सबसे पहले आप ये बताइए कि देश में आपको अपने इनिशियल ईयर्स से आज आप इतना बड़ा कारोबार संभाल रहे हैं और एक बड़े कलाकार हैं, पद्मश्री हैं, देश भर ने आपको प्यार दिया है, आपको कुछ ऐसे बदलाव जो आपको देश में नजर आए, क्यों क्यों आपको आज इत, हमारे देश के बारे में आप इतना ज़्यादा पॉजिटिव हैं और इतना ज़्यादा आपको फ़ख्र महसूस होता है?
धन्यवाद। जी, भारत एक ऐसी सभ्यता है अजय जी, इस पृथ्वी पर ऐसी सभ्यता मैं पृथ्वी के तीन चक्कर काट चुका हूँ, पूरे ब्रह्मांड के कह सकता हूँ, क्योंकि जब आप हवाओं में होते हैं तो आप नभ और पृथ्वी इन दोनों के बीच में होते हैं, अधर में होते हैं आप, तो आप उसमें भी बहुत समय गुजार चुके हैं। हम हमने इतनी फ्लाइट्स ले ली हैं, उड़ान इतनी भर ली है, जितनी जो कार्य करते हैं एविएशन के क्षेत्र में उनके भी घंटे निहित होते हैं।
उतने नहीं
हमारे असीमित घंटों में हमने उड़ान भरी, तो हमने एक तरह से ब्रह्मांड के कुछ चक्कर काट लिए हैं।
जी।
कुल सत्रह वर्ष के हमारे अवधि में, जो हमारी संगीत की यात्रा की अवधि है, सत्रह वर्ष, कुल सत्रह या अठारह वर्ष हुए हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसे इतने अल्पकाल में तो अजय जी मनुष्य हमारे क्षेत्र में, क्योंकि हमारा क्षेत्र एमबीए, सीए, इंजीनियरिंग, ये वाला तो नहीं है जहाँ श्योर शॉट छः साल का आप अध्ययन कर लीजिए और उसके बाद श्योर शॉट कैंपस रिक्रूटमेंट आपका होगा, तत्पश्चात आपके बड़े बड़े कारोबार भी शुरू होंगे, जॉब लग जाएंगी।
नहीं है।
हमारे क्षेत्र में चुनौतियों से परिपूरित एक महासागर आपके समक्ष खड़ा होता है, एक हिमालय खड़ा होता है समस्याओं का, विषमताओं का। हमारी ही समस्याओं जैसी ऐसे कई विधाएं हैं। देखिए, खेल भी एक ऐसी ही विधा है साहेब, और कला और संस्कृति की भी विधा ऐसी ही है।
विद्या हम
आपको कुछ भी पता नहीं होता कि अगले पल आपका खाना भी मयस्सर होगा कि नहीं, आपको तो उपलब्ध होगा कि नहीं।
नहीं होगा।
ऐसे में आप चल पड़े हैं जुनून लेकर कि नहीं, मुझे भारत का बनना है, भारतीय बनना है। जब मैं प्रारंभ में आध्यात्मिक गाने गाता था तो सब लोग चकित होते थे कि ये बालक किस तरह के गाने गाता है।
हम्म। बिल्कुल।
जब दुनिया में चित्रहार आते थे तब भी हम चित्रहार से प्रभावित कभी इसलिए नहीं हो पाए क्योंकि हमें चित्रहार दिखता ही नहीं था, हमारे पास था ही नहीं ऐसा साधन।
हम्म हम्म।
तो हमारा जो लालन पालन हुआ है वो एक आश्रम, एक गुरुकुल में हुआ, और हम दिल्ली की पैदाइश होते हुए भी दिल्ली में हमार हम उत्पन्न हुए, परंतु हमारे जो लालन पालन हुआ है वो उस क्षेत्र में, उसी खंड में, मेरठ से लेकर हरिद्वार और ऋषिकेश तक।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरठ में मेरे अल्पकाल जो तीन वर्ष मेरे बाल्यावस्था के शुरू के थे वो मेरठ में रहे।
बीते थे।
तब से मेरठ मेरठ हमसे चिपका हुआ है, बहुत ही प्यारा लगता है क्योंकि वो भी गंगा और जमुना के मध्य में एक स्थित खंड है।
लग गया हुआ मध्य में
और उसके बाद हरिद्वार और ऋषिकेश, ऋषिकेश में मेरा यौवन जिसे कहेंगे, किशोरावस्था से जब आप यौवन को प्राप्त होते हैं तब आप गंगा नदी के तट पर एक आश्रम है परमार्थ निकेतन, मैं वहाँ गाता था।
हम्म
कैसे गाता था? क्योंकि मैं कर्मकांड सीखता था और मैं बहुत बहुत उथल पुथल की जिंदगी जी चुका था पहले।
हम्म।
तो जब मैं वहां पहुंचा, यानी 20 या 21 वर्ष का होकर, तब मुझे ऐसा लगता था जैसे मैं कम से कम हजार वर्ष का हो चुका हूं।
ओ हो हो।
इतने अनुभव मेरे ईश्वर ने हमें दे डारे थे।
दे दिए थे।
और अनुभव क्या होते हैं? अनुभव कभी-कभी विषैले भी होते हैं, कसैले भी होते हैं, कटु भी होते हैं, मृदु भी होते हैं। हमारे हिस्से में कटु और विषैले और कसैले ये अनुभव आए, जिससे परमात्मा के हम जो आराधक हैं मेरे भोलेनाथ के, उसका प्रभाव ही ये है कि मेरे दाता ने विष पिया, विष पिया तो शिव कहलाए, और सारा यहां रोक लिया कंठ में नीलकंठ कहलाए।
हम्म। कहलाए।
तत्पश्चात पूरी दुनिया को बचाया, पूरी धरती को। जब त्राही त्राही मच गई कि ये ये तो पूरा जहर का एक नदी निकल आई, अब इसको कौन समाहित करेगा?
हम्म।
बाबा ने हमारे बोला, बावलो हट जाओ, और ऐसे गरल अपना पूरा यहाँ समाहित कर लिया और दुनिया बचा ली।
मैं हम्म।
तो मैं आपको इसलिए ये बात बता रहा हूँ, बहुत सारे प्यारे लोग आप जैसे हमसे पूछते हैं आप शिव के उपासक हैं, इसके पीछे का कुछ तथ्य बताइए।
करेक्ट।
तब हम बताते हैं कि मेरे दाता ने कितने विष पिए परंतु अमृत इस धरती को दिया।
हम्म।
ऐसे ही हम हैं, बहुत विषमताएं आई, बहुत कटुताएं आई, बहुत असफलताएं आई, परंतु हमें आध्यात्म की डगर छोड़नी नहीं थी। क्यों? क्योंकि हार ये ना हिम्मत, बिसार ये ना राम। और जब आप ऐसे होते हैं तो आपकी चाल बचपन में ही तय हो जाती है कि भैया ये उस उड़ा, इस उड़ान का बंदा बनेगा।
तय हो जाती है।
तो इस तरह से कैलाश खेर निर्मित हुए।
हम्म।
हम वहाँ गाते थे और जिस प्रकार का गाते थे उस प्रकार की गायकी से सब चकित हो जाते थे।
हम्म। हम्म।
फिर जब हम यहाँ मुंबई में आए तब तक हम 29 या 30 के लगभग हो चुके थे, ऑलरेडी 3-4 तिनके जो थे सफ़ेद हो चुके थे।
हो चुके थे। <laughs> सफेद हो गए थे।
तो तब तक कुछ लोग हमसे पूछते थे, जब यहाँ पर हम किसी से रिकॉर्ड कंपनी से मिलते थे, क्योंकि यहाँ हम म्यूजिक डायरेक्टर से किसी से नहीं मिले कभी भी, रिकॉर्ड कंपनी से हम अपना डेमो सुनाने के लिए एक दो से मिले, अपॉइंटमेंट बड़े मुश्किल से मिला तो, तो उन वो बोलते थे no it is not a hero kind of voice, it's not going to work, sorry.
हम्म। हम्म।
<laughs> अंग्रेजी में ऐसे बोल के, क्योंकि जितने भी एक्सपर्ट हैं वो अंग्रेजी में बोल के आपको हल्के में घटा दिया, हटा देते हैं।
हटा दिया कर।
ये है जीवन का सत्य।
हम्म।
परंतु जैसा मैंने कहा, हार ये ना हिम्मत, बिसार ये ना राम। यदि आपको अपने देश पर, यदि आपको अपनी माटी पर, यदि आपको अपने आराध्य पर, यदि आपको अपने परमात्मा पर अटूट विश्वास और यकीन होता है, तो मेरे दाता चम्मच लेके भागते हैं पीछे, ले बेटा एक और देसी घी पी ले, पी ले बेटा, ऐसे दौड़ा दौड़ा के पिलाते हैं फिर।
हम्म। अच्छा, मैंने
लेकिन आपको अडिग होना पड़ता है तपस्या में। इसका परमार्थ उदाहरण जो इस वक्त आप साक्षात देखते हैं, हमारे नरेंद्र मोदी जी हैं, हमारे प्रधानमंत्री जी।
हम्म।
देखिए कितनी विषमताओं से ऐसा मनुष्य आया है।
हम्म।
इन्होंने ख्वाबों में भी कभी संसद भी नहीं जाने की सोची होगी, लेकिन जिस दिन गए मस्तक टेका। आज तक हमारे देश में कितने प्रधानमंत्री आए हैं, आपने कभी देखा हो कोई केदारनाथ गया हो, कोई बनारस के घाट पर आरती करने गया हो?
आज तक छुट्टी नहीं ली है। सही बात है।
बेइज्जती लगती है। किसी भी आप प्रधानमंत्री को, पुरानों को उठा के देखिए, किसी ने तिलक लगाया हो या अपने भारत की गरिमा को इतने प्रतिष्ठा होकर इतने गर्व से पहना हो या, या जगाया हो, या भाषा को, भाषा को लेकर भी ऐसा कुछ पागलपन दिखाया हो कि भाषा ही मेरी जननी है, मेरी पहचान है, मेरा गर्व है, ये है हिंदी।
हम्म। कोई नहीं। भारतीयता को जो है तब आगे हम्म। आप तो मिलते रहते हैं उनसे काफ़ी, मैंने साथ में प्रोग्राम्स देखे हैं आपके। आपने आदि योगी वाला जो संगीत गाया था उनकी प्रेजेंस में, तो बहुत ही शानदार था। मैं आपसे एक बात पूछना चाहूँगा कि कुछ सालों से हमने देखा है कि आपका संगीत बहुत प्रभुमय हो गया है। हालांकि लोग हमेशा आपको सूफी बोलते थे, लेकिन आप इस समय जो कमर्शियल भी चीज़ें कर रहे हैं उसमें प्रभुमय है बहुत आपका। आपका मंत्रों के उच्चारण वाला संगीत सुन लीजिए, कैसे ये हुआ?
जी, ये क्या होता है, जिस प्रकार से आवश्यकता आविष्कार की जननी होती है, इसी प्रकार से हम सब जो हैं वो क्या हैं, हम सब एक ऐसी यूनिट, एक ऐसी इकाई हैं जो ईश्वर चला रहे हैं।
हम्म हम्म
सांसें भी मैं नहीं ले रहा हूं, गाता मैं नहीं हूं, मेरे दाता गाते हैं। तो अजय, अजय स्वयं कुछ है नहीं, अजय के भीतर जो है वो एक आध्यात्मिक ऊर्जा संचारित हो रही है, मेरे दाता उसको चलाते हैं। ठीक है, मैं कभी-कभी अपने वक्तव्यों में हंसी हंसी में एक बहुत बड़ी बात कह देता हूं, ये हम अपने स्वजन्य होती हैं, हमारी बातें सुनी हुई नहीं होती। ये भी देखिए, हमने किताबें भी कम पढ़ी हैं और इस प्रकार के हम बहुत सारी चीज़ें भी हम पढ़ते नहीं, देखते नहीं, हम टीवी में ही कार्य करते हैं, टीवी कभी देखते नहीं।
देखते नहीं है।
हम आपको ये बताएं, हम अपने मज, मजाक मजाक में ये बताते भी हैं कि वक्तव्य में कि देखिए आज की दुनिया कंप्यूटर चला रहा है। हाँ जी चला रहा है, लेकिन कंप्यूटर को कौन चला रहा है?
कोई इंसान पीछे बैठा हुआ।
भैया कंप्यूटर को मेरे दाता चला रहे हैं, मेरे राम चला रहे हैं। लेकिन आप अमेरिकन या अंग्रेजों से कभी राम बुलवाइए तो रैम बोलेंगे, तो कंप्यूटर में रैम होता है, याद रखिए।
हम्म सही बात है।
देखिए अब आप कम उनसे दाता बुलवाइए तो डेटा, तो देखिए डेटा से ये दुनिया चल रही, सारा खेल डेटा का है कि नहीं?
तो डेटा बोलेंगे। <laughs> क्या बात कही, सही बात है,
डेटा बेचा जा रहा है आजकल, चाइना तलक, चाइना दुनिया को बेच रही है अपनी संपत्ति और अपने प्रोडक्ट, अपने उत्पाद, और चाइना को दुनिया बेच रही है।
डेटा। हम्म
क्या बेच रही है? डेटा।
डेटा दाता, यहाँ भी आपने प्रभु का एंगल।
यानी लो मेरे, हमारे हमारे दाता को ले लो बेटे, तुम, तुम्हारा तुम्हारा कंप्यूटर भी दाता और राम ही चला रहे हैं। तो इतनी आस्था जब होती है तो फिर ऐसा होता है कि मेरे दाता ही कराते हैं सारे कार्य।
हम्म
मैं कहता हूं संगीत सिर्फ माध्यम मनोरंजन का नहीं हो सकता, it can be enlightening also.
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
तो ये इसके लिए हमें अवलोकित करता है, हमें आत्ममंथन के लिए प्रेरित करता है।
प्रेरित करता है।
और आज इसलिए परमात्मा की मैं बात बोलता हूँ, जिस वक्त ऐसे गाने चल रहे थे कि कांटा लगा और कलियों का चमन चुभता है, और ऐसे गानों के बीच में अचानक मेरे परमात्मा ने क्या गाने लिखवाने शुरू किए, स्वयं एक ऐसी ऊर्जा बना दी, तुझे जीत जीत हारूं, ये प्राण प्राण वारूं, हाय ऐसे मैं निहारूं तेरी आरती उतारूं, तू धरे जहां पांव तो मुस्काए ये धरती, मारी बिनती सुन लो आन मारे भगवान।
हम्म हम्म
आरती, भगवान, प्राण, मंदिर पुजारन, ये हमारे रोमांटिक गानों में ये शब्द आए।
संस्कृत होना चाहिए था
उस वक्त आए जब कांटा लग रहा था लोगों को।
बिल्कुल।
तो अगर ऐसे समय में मेरे दाता ने ऐसी रचना रच दी कि रोमांटिक गानों में भी सैया और चांदन में तेरी दीवानी, उसमें भी परमात्मा का ही वासा दे दिया, हमारे रोमांट में भी ईश्वर का वासा होता है।
बहुत बढ़िया।
इसलिए जो अब जो समय की एक ये पुकार है, मुझे लगता है मेरे दाता ने, मेरे परमात्मा ने, मेरे भोलेनाथ ने, मेरे महादेव ने ये रचना रची है कि इस वक्त इस पृथ्वी को क्या चाहिए।
हम्म हम्म।
जैसे माता पिता को चाहिए होता है ना, पता होता है कि बच्चे को क्या चाहिए।
हम्म हम्म।
बच्चा तो है अपनी दिमागदारी दिखा रहा है, लेकिन बच्चे को चाहिए क्या ये माता पिता जानते हैं।
जी।
इस वक्त संस्कृति में भी हमारे परमात्मा परमपिता परमेश्वर को पता है कि अब क्या देना है आज की संतति को।
हम्म।
इसीलिए आप देखिए बाहुबली में धरा धरेन्द्र नंदिनी विलास बंधु बंधुरस पुरद्रुगंत संतति प्रमोदमान मान से कृपा कटाक्ष धोरणी निरुद्ध दुद्धरापदि क्वचित दिगंबरे मनो विनोद मेदु वस्तुनी। कौन है वो, कौन है वो, कहाँ से वो आया, चारों दिशाओं में तेज सब छाया, उसकी भुजाएं बदलें कथाएं, भागीरथी तेरी तरफ शिव जी चले, देख जरा ये विचित्र माया, देख तो कौन है ये। मैं आपको बताता हूं, अब मनुष्य नहीं कुछ कर पा रहा, ये प्रूव किया है प्रकृति ने पिछले दो वर्षों में कि मनुष्य तेरे बस की कुछ है नहीं भाई, तू बहुत दिमाग वाला बन रहा है, तू बहुत पैसे वाला बन रहा है, तू बहुत शक्तिशाली बन रहा है, लेकिन तेरे अंदर एक भुनगे जैसी भी पावर नहीं, एक मच्छर से जो छोटा ईत होता है ना, उस जैसी भी शक्ति नहीं है।
हम्म। हम्म। है नहीं। लगा लिया। नहीं है।
न जाने कितने असहाय हमने बेचारे कराते हुए देखे हैं पिछले दो वर्षों में कि जी पैसा भी है और पिता भी हैं और बीमार हैं, गाड़ी लिए घूम रहा हूं, एक बेड का अरेंजमेंट करा दीजिए।
कुछ नहीं। करवा दीजिए।
ये हमको कॉल आ रहे हैं, हम तो कुछ भी नहीं है मेरे ईश्वर हमको।
नहीं, बहुत अनफेयर।
तो तब ये मेरे दाता ने बताया कि आपसे नहीं दुनिया चल रही है, प्रकृति का कुछ एक विधान है, वहां से चल रही है।
हम्म हम्म। अलग नियम है, नियम अलग है।
तो जब इतना ही सत्य है, जब इतना ही कृत्य है, तो क्यों ना मनुष्य चेत रे नर चेत रे तेरा चिड़िया चुग गई खेत।
हम्म हम्म।
देखो फूहड़ और ऐसे निरर्थक मनोरंजन तो बहुत हो सकते हैं, वो तो नुक्कड़ पे मिल जाएंगे, परंतु यदि आप कला और संस्कृति के तपस्वी बनकर आए हैं, साधक बनकर आए हैं, तो ये आपका कर्तव्य है कि आप जो भी परोसें ऐसा परोसें कि वो संततियों को नरिश करे, उनको और ज़्यादा
हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म।
स्वास्थ्यवर्धक हो, उनके जीवन को और पोषक करे, बल मिले।
वर्धक हो, बिल्कुल। बल मिले उनको एक तरह से।
तो ऐसा हमारा ये कर्तव्य है। जो साधक हैं, जो लेखक हैं, जो वक्ता हैं, उन सब का ये कर्तव्य है, भले वो कोई भी क्षेत्र में हो।
कैलाश जी हम्म
बैंकर का कर्तव्य है कि वो बैंक अच्छे से कर ले, सिपाही का कर्तव्य है कि वो सिपाहीगिरी अच्छे से कर ले।
हम्म कर ले।
अब अच्छे से कर ले की परिभाषा, तेरी काया नगर में राम राम, तू जंगल जंगल क्या ढूंढे, तेरे रोम रोम में शिवो शिवो, तू पत्थर में।
सबकी अलग अलग है।
देखिए न्यायालय तो आप जा रहे हैं, पर आप परमात्मा का न्यायालय आपके अंदर है, आपको कभी जाने की जरूरत नहीं।
अंदर है।
आप अपनी आत्मा से पूछ लीजिए कि आप जो अगला कदम ले रहे हैं वो गलत है या सही।
हम्म सही है क्या?
आपकी आत्मा जज बनकर बताएगी कि तू बेटे बहुत घटिया आदमी है और बहुत ही जलील आदमी है और तू तुझसे नीच हरकत कोई और है ही नहीं।
बन जाएगी। हम्म गलत काम कर है नहीं कोई।
लेकिन एक्सेप्ट करना, क्योंकि आपकी जो आत्ममुग्धता है आप उसे एक्सेप्ट तब तक नहीं करेंगे जब तक आप बेड पे ना पड़ जाएं।
करते नहीं है।
जब तक आप देखिए, अभी मैंने कल कोई कहीं से एक लिंक आया न्यूज़ का हमारे फ़ोन पर, तो एक कोई क्रिमिनल था जिसने कोई क्राइम किया होगा, उसको पुलिस ने पकड़ा होगा।
एकदम आ, हम्म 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 ओके। हम्म हम्म
तो जब वो क्राइम कर रहा है तब उसके चर्चे अलग प्रकार से बता रहे थे बेचारे चैनल वाले, लेकिन जैसे उसे पुलिस लाद के ला रही है तो पता लगा उसके पैर में गोलियां लगी है और ऐसे लाद के ला रही है बेचारे को।
अलग हाँ, तब
तो हमने ये देखा कि देखो तब की चर्चा अलग थी, अब की चर्चा अलग है, भगवान ऐसा भी कराते हैं।
क्या हाल हो गया?
<laughs>
कैलाश जी, आपको बहुत सारे युवा फॉलो करते हैं और प्रेरणा लेते हैं आपसे, आपकी कहानी से भी।
साहब साहब जी।
आप देश के युवाओं को पुरुषार्थ के बारे में और सेल्फ मेड हैं क्योंकि आप खुद भी, क्या कहना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे?
सर मैं एक बात बताना चाहता हूं अजय जी, ET now Swadesh के ए मेरे दिग्दर्शकों, ए मेरे दर्शकों, ए मेरे श्रोताओं, मैं आप सबको ये करबद्ध प्रार्थना करता हूं कि उन्नतिशील देश नहीं होता धन के भरे खजानों से, उन्नतिशील देश नहीं होता टैंक तोप विमानों से, उन्नतिशील देश नहीं होता खंदक और खदानों से, उन्नतिशील देश होता है उन्नतिशील नौजवानों से।
हम्म
तो ऐ मेरे नौजवानों, यदि आप उन्नतिशील हो गए तो ये बात बदल जाएगी। मेरा देश और भी, आज तो खैर बात ही रंगत ही अलग है, लेकिन और भी इसको महान से महानतम की यात्रा आप करा सकते हैं, विकास से विकसित की ओर आप करा सकते हैं, विकासशील से। और इस प्रकार से कैसे ये संभव होगा? सबसे पहले आप जितनी भी कृत्रिम विधाएं हैं उनसे आकर्षित तो होइए, परंतु प्रकृति को कभी छोड़िए मत।
इस वक्त मनुष्य जो है वो पगला गया है और परिश्रम करना छोड़ दिया उसने। जब तक आप परिश्रम नहीं करेंगे साहेब, आप सबसे बड़ा उदाहरण मैं बताता हूँ चींटी का। आप बरसात में देखिए चींटियाँ दिखती हैं कभी? नहीं दिखेंगी। क्यों? बरसात से पहले ही उनकी इंजीनियरिंग इतनी शार्प होती है, उन्होंने बरसात से पहले ही अपनी एक दो जगहें बना लेती हैं वो और वहां रहती हैं। इतनी दूरदर्शिता यदि आप में हो अपने स्वास्थ्य को लेकर, देखिए दिमाग एक से एक भारत में अब अब तक आ चुके हैं और भी आएंगे, लेकिन अगर शरीर ठीक नहीं होंगे, यदि आप एंडे बैंडे हो जाएंगे उम्र से पहले ही, तो ऐ मेरे नौजवानों अपने आप को संभालो, अपने स्वास्थ्य को संभालो।
हम्म।
बस अगर आपने स्वास्थ्य संभाल लिया तो फिर तो आप लड़ भी सकते हो, वरना स्वास्थ्य नहीं होगा तो लड़ भी नहीं सकते।
क्या करना है?
<laughs>
अच्छा ये बताइए कैलाश जी, आप घंटों प्रयास रियाज भी करते हैं और काम कर रहे हैं और आप बता रहे हैं इतनी इंटरनेशनल फ्लाइट्स वगैरह, तो आपका एनर्जी का स्रोत क्या है? आपकी ऊर्जा का स्रोत क्या है?
मेरी मेरी ऊर्जा का स्रोत, मेरी ऊर्जा का स्रोत आप हंसेंगे।
क्या ध्यान ध्यान या कुछ?
हमसे लोग पूछते हैं कि भैया आप क्या खाते हैं और किस तरह से आप इस इतने एनर्जेटिक और इतने ऊर्जावान रहते हैं।
हाँ। बिल्कुल।
अब मैं आपको बताता हूं, मैं गम खाता हूं, मैं दुख और बेफिक्री इन दोनों में रहता हूं। दुख मेरे परमात्मा है, उनसे मैं झप्पी पा पा के रखता हूं। अब ये दो चीजें कैसे पाली जा सकती हैं? ऊर्जा कैसे आती है? कुएं से मनुष्य पानी खींचते हैं। कभी आपने देखा हो कि कोई पानी डालता हुआ भी दिखा हमें? आज तक कभी दिखा हो?
कभी नहीं।
लेकिन फिर भी कुआं चार्ज करता है। मैं कहता हूं यदि आप में सुपात्रता है तो आप लीजिए हमारी ऊर्जा। देखिए मूर्ख लोगों से एनर्जी ड्रेन होती है, लेकिन जो सच्चे सुपात्र होते हैं उनसे एनर्जी और प्राप्त होती है।
हम्म।
जितना आप हमसे खींचेंगे कि यार लो इनके पास से जितना लिया जाए, हम उतना ही चार्ज होते रहते हैं।
हम्म। हो जाएंगे।
मेरे आराध्य हैं मेरे महादेव। अब महादेव की क्या विशेषता है कि वो तो भभूति रगड़ते हैं, उनका तो श्रृंगार ही इतना है, और वो हाड़ जो है वो गले में पहन लेते हैं ऐसे।
हम्म। पहन लेते हैं।
अब हम क्या करते हैं, देखिए कहने के लिए हम स्टार हैं और फिल्मों में रहते हैं और पूरे वर्ल्ड ट्रैवलर हैं, सेलिब्रिटी हैं, ये सब है, परंतु हमारा आप श्रृंगार देखिए, हम क्या है, जैसे ही आपके आने से पहले हम थोड़ा अपने ध्यान में थे और कुछ लिख रहे थे, लिख रहे थे में भी हम ऐसा पागलपन, कुछ भगवान आते हैं लिख लिखावट बनकर, हाँ वो तो है ही साहब, सभी पे है वो, हम पे कोई अलग नहीं है, पर हो सकता है हमको सद्बुद्धि के साथ वो आशीर्वाद है, क्योंकि हम दुरुपयोग नहीं करते, जबकि हम कर सकते हैं।
ध्यान में से। प्रभु का आशीर्वाद है आपके ऊपर। साथ।
अब ऐसी स्थिति पे हैं हम कि आराम से हम दुरुपयोग कर सकते हैं साहब, लेकिन न कर पाना ही सबसे बड़ी अनुकंपा मैं दाता की मानता हूं।
लेकिन कर
और जैसे ही आपके आने का समय हुआ तो आपके आने से पांच, हमें छह बजे का समय मिला था, तो देखिए हमें कैसे जगाते हैं मेरे दाता कि हम कोई और वस्त्र पहने हुए थे, तभी हमको अचानक बाबा ने बोला छह बजने को पांच मिनट में कि कुर्ता पहन लो, आ गए हैं।
जी जी।
तो हमने वो अपनी जो जो लिख रहे थे वो रख दी और दोनों जो लिखी हुई चीजें थी वो भेजी।
अच्छा।
अब क्या लिख रहे थे देखिए, कैसे हमारा जीवन है और कैसे ये ऊर्जा आती है कि जाते जाते आता ही है ऊर्जा, यानी तुझे जीत जीत हारूं, ये प्राण प्राण वारूं, ऐसे मैं निहारूं तेरी आरती उतारूं।
हम्म। जी जी जी।
ये कैसे आती है साहब? हम एक दो एंथम लिख रहे हैं, मतलब पूरा कंपोज कर रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
जिस तरह से आदि योगी का आपने अभी विमर्श किया था, आदि योगी की ही तरह अब उज्जैन पर, महाकाल पर एक एंथम हम बना रहे हैं, जय जय केदारा की तरह।
देखा था। ओके।
ठीक है, एक तो वो अभी हमने लिख के भेजा है वहां पर, ताकि उनकी उमंगें जागृत रहें।
जगह जगह।
ठीक है साहब, मध्य प्रदेश सरकार को वो भेजा।
हम्म।
तत्पश्चात एक आदि शंकराचार्य की भी मूर्ति बन रही है आदि योगी की तरह साहेब, वो भी प्रधानमंत्री जी ही उसको अनावृत करेंगे।
ओहो, क्या बात है। करेंगे।
वो शायद एक दो महीने में होगी। परंतु महाकाल जो होगा, महाकाल का जीर्णोद्धार हुआ है उस प्रांगण का भी, जी, जैसे विश्वनाथ कॉरिडोर बना है, तो इसी प्रकार से हमारे प्रधानमंत्री जी वहां भी आएंगे और उसको भी उद्घाटन करेंगे।
हम्म। पूरे एरिया। हम्म हम्म हम्म। क्या बात, उसकी तैयारी चल रही है अभी।
तो उसकी तैयारी का ही कार्य चल रहा था। अब देखिए ऊर्जा बह रही है, जबकि ज्यादातर आप देखिए अजय जी, जबकि कैसा होता है जब आदमी काम में लगा होता है तो ऐसे मुंह बनाया होता है, बस ऐसे जैसे ओ हो हो इसी जैसे इसी को हिमालय पूरा क्लीन करना है बेचारे को।
उसमें थोड़ी ऊर्जा हमें ही मिल गई, देखिए। बहुत प्रेशर में है, कुछ स्ट्रेस में।
अबे भाई हंस, परमात्मा खुश होंगे। अगर तू हंसेगा तो देखिए बालक जब खुश होता है तो माता पिता कैसे खुश होते हैं।
बिल्कुल सही बात, कितना खुश होते हैं, बिल्कुल।
लेकिन ये बुद्धि पता नहीं कैसे अचानक बड़े बन के हो जाती है, बड़े बनकर सड़े बुद्धि हो जाती है।
नहीं, इसमें तो हम अपने आप को हम अपने आप को बहुत ज़्यादा लकी महसूस कर रहे हैं कि आप इतना ऊर्जावान काम कर रहे थे, हमें थोड़ा सा ऊर्जा हमारी तरफ भी आ जाएगी इसे।
हाँ बिल्कुल नहीं, ये तो हस्तांतरण है सर। ये जैसे नदी है ना, तो नदी का बहाव अब इस तरफ से, अब इस तरफ से। हमारा जीवन जो है, हे तू नदिया मदमाती, तू हवा बन इठलाती, हम धूप की चट्टाने, तू हंस हंस पिघलाती, है मेरा इश्क अनोखा है री, बस जताना नहीं आता, हाँ बताना नहीं आता, है मेरा इश्क अनोखा है री।
क्या बात है। एक आखिरी सवाल जाने से पहले कि आज आपके ऊपर प्रभु का हमेशा ही आशीर्वाद रहा है, लेकिन आपने पुरुषार्थ से आगे बढ़े। अब हमारे युवाओं को संघर्षों का क्या भूमिका होती है उन्नति में, इस पे कुछ कहें आप।
मैं आ, हमारे युवाओं से एक बात बताता हूँ। आप युवा को यदि थोड़ा सा विषम कर दें, उल्टा कर दें, तो देखिए क्या होता है। वायु। जब ये कोविड काल आया था तो किस चीज से मनुष्य क्रंदित हो रहे थे, किस चीज की बार बार एक आशा हो रही थी, क्या मिले कि जिससे जीवन बचे, वो थी वायु, प्राण वायु। ऐ मेरे युवाओं, आप एक प्राण वायु हैं और संघर्ष जो होता है वो आपकी सत्यता सत्यापित करने के लिए आता है। यदि आपको कोई भी चीज बिना परिश्रम किए मिल जाए तो आप उसकी वैल्यू नहीं करेंगे। आईफोन में आपको अभी 12 दे दूं और अचानक फ्री में दे दी, दे दिया था आपको, अचानक आपको ये न्यूज़ मिल जाए कि तेरह भी आ गया है बाजार में, तो आपके मन में वो 12 की कोई इज्जत नहीं होगी। परंतु यदि आपने आईफोन 6 तलक के लिए एफर्ट्स किए हैं, पापड़ बेले हैं, और आज जब बाजार में तेरह घूम रहा है, आप सिक्स लेकर इतने पावन अपने आप को मान रहे हैं कि मैंने पापड़ बेले, मैंने मेहनत की, मैंने पैर दबाए गुरुओं के, साधकों के, यहाँ से मुझे थोड़ी सी दक्षिणा मिली, अब मैंने आईफोन सिक्स लिया, तो इज्जत होती है। इसलिए जो भी आप मेहनत करके अर्जित करते हैं, उसका जो सुकून होता है, उसका जो उसका जो दिल में धन्यवाद भाव जन्म लेता है वो बड़ा होता है, उसका संतोष बड़ा होता है, उसका आप ये समझ लीजिए, ये कह सकते हैं कि सेटिस्फैक्शन लेवल जो है उसका बड़ा होता है। इसलिए ये जो बिना आपके जीना भी आसान नहीं, जहां विपदा ना हो समझो वहां भगवान नहीं। तो ऐसे में यदि संघर्ष आता है तो वो आपको बनाने के लिए आता है। ये जो चमकदार हमने कड़ा पहना हुआ है किसी धातु का, इसका नाम है चांदी। ये मैंने एक हजार डिग्री में पिघलते हुए देखा है। ये पानी की तरह जैसे शीरा उबल रहा हो, ये वैसा था पहले। देखिए उबलना पड़ेगा, जो दाना मिट्टी में गलता है एक दिन वही फलता है।
क्या बात है, क्या बात है। तो जाने से पहले ET Now Swadesh बढ़ो देश के साथ हमारा मोटो है हमारे चैनल का, उन देश की उन्नति हो और उसमें आप कैसे भागीदार बने, ये हमारा मोटो है ET Now Swadesh का। तो अगर आप कुछ शब्द आपके मन में ET Now Swadesh और उन्नति को लेके बढ़ो देश के साथ के साथ।
देखिए, उन्नति के लिए तो हम पहले ही बोल चुके हैं युवाओं, उन्नतिशील देश ना।
कुछ अगर गा के
अब अब गा के ये बता देते हैं कि ऐ मेरे युवाओं, जुनून का नाम ही युवा है, उस जोश का नाम ही युवा है। वरना ऐसा कोई युवा आज तक मुझे बता दो पूरी दुनिया में जो ढीला पड़ा हो, वो युवा हो ही नहीं सकता।
क्योंकि देखिए कहने के लिए तो किसी भी आयु में आप हो सकते हैं, लेकिन किसी वायु में अगर आप नहीं है तो युवा नहीं है। तो आपके जुनून को मैं समर्पित करता हूं। इश्क जुनू जब हद से बढ़ जाए, हंसते हंसते आशिक सूली चढ़ जाए, जब इश्क का जादू सर चढ़ कर बोले, खूब लगा लो पहरे रस्ते रब खोले, यही इश्क दी मर्जी है, यही रब दी मर्जी है, तेरे बिन जीना कैसा, हाँ खुद गर्जी है, तूने क्या कर डाला, मर गई मैं मिट गई मैं, हो जी हाँ जी हो गई मैं तेरी दीवानी दीवानी।
ऑलराइट कैलाश जी, बहुत बहुत शुक्रिया आज हमसे बात करने के लिए और ET Now Swadesh को समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
साहब बहुत बहुत प्यारा लगा। और आपने वस्त्र जो पहने हैं एकदम भारतीय हैं, और देखो सूत पहना आपने, सूत पहना कपास, ये बहुत शरीर के लिए लाभकारी है भैया।
दिल से खालिस भारतीय हैं हम लोग।
देखिए फैशन कीजिए, लेकिन ऐसा फैशन ना कीजिए जो स्वास्थ्य को हानि पहुंचाए।
हम्म हम्म
बस यही हमारा सबसे अनुग्रह होता है।
बहुत बहुत शुक्रिया, अच्छा लगा आपसे बात करके।
बहुत हरिओम साहब, नमस्कार जी।
प्रणाम।